एक दर्द मुसलसल मुझे सोने नहीं देता, एक दर्द मुसलसल मुझे सोने नहीं देता, दिल सब्र का आदी है मुझे रोने नहीं देता। एक दर्द मुसलसल मुझे सोने नहीं देता, दिल सब्र का आदी है मुझे रोने नहीं देता। और मैं उसका हूँ ये राज़ तो वो जान गया है, मैं उसका हूँ ये राज़ तो वो जान गया है, वो किसका है ये मालूम वो होने नहीं देता। आदाब अर्ज़ है दोस्तों, मैं आपका दोस्त Aayatullah Aayat Urdu lovers YouTube channel पर आप तमाम दोस्तों का पुरजोश इस्तकबाल करता हूँ। दोस्तों इस वीडियो में एक स्टूडेंट की कॉपी का करेक्शन करेंगे और ये है स्टूडेंट Nikhat Parween फ्रॉम Ranchi. तो आइए दोस्तों वीडियो का बाज़ाब्ता आगाज़ करते हैं। तो दोस्तों यहाँ सवाल पे आ गए और ये सवाल है कि उर्दू ज़बान की पैदाइश के मुख्तलिफ़ नज़रियात पेश कीजिए। तो ज़रा सा इसमें इमले वगैरह की भी कुछ कमियाँ हैं। तो पैदाइश जो है ये पैदाइश है, तो पैदाइश को ज़रा सा ऐसे लिखा जाए, पैदाइश, ठीक है। और नज़रियात पेश करिए में बड़ी शीन लिखते हैं, नक्ते वाले शीन। तो यहाँ से जवाब स्टार्ट है, जवाब यहाँ से देखिए है कि उर्दू ज़बान की पैदाइश पैदाइश से मुताल्लिक, ते पहले आएगा आयन बाद में आएगा। मुताल्लिक कई नज़रियात हैं। ज़बान के माहिरीन अपनी अपनी ज़बान के माहिरीन नहीं, मैं फास्ट में करेक्शन करूँगा, थोड़ा सा यह है कि आप देखते जाइए किस तरह से करेक्शन होता है। इससे कि ज़बान के माहिरीन, ज़बान के माहिरीन नहीं लिखेंगे, यहाँ माहिर लिसानियात लिखेंगे या लिसानियात के माहिर लिखेंगे। लिसानियात के माहिरीन, ये इस तरह से लिखिए या माहिर लिसानियात लिखिए, ज़बान के माहिर नहीं। ज़बान के माहिर तो हर कोई जो जानता है वह ज़बान का माहिर, मैं भी उस ज़बान का माहिर, तो कोई भी हो सकता है। लेकिन लिसानियात लिंग्विस्टिक जो कि उसका स्टडी करता है तो वो लोग उनको माहिर लिसानियात बोलते हैं। जितने भी लोगों का आपने इसमें नाम दिया है, जैसे कि शौकत सब्ज़वारी हैं, महमूद शीरानी हैं, मसूद हुसैन ख़ान, ये लोग लिंग्विस्टिक का, लिसानियात का स्टडी किए हैं। ये ज़बान के एक्सपर्ट नहीं है, लिंग्विस्टिक के एक्सपर्ट हैं। और ये लोग इंडिया से बाहर पढ़ के आए हैं, यूके, यूएस, लंदन, पेरिस वगैरह से सब पढ़ के आए हैं। आप ये मत समझिए कि बस इंडिया में ही इन लोगों का ये हुआ है, ये लोग बाहर से पढ़ के आए हैं। जैसे मसूद हुसैन खान ही है तो पेरिस यूनिवर्सिटी से लिंग्विस्टिक में पीएचडी की है, ऐसा नहीं आप समझिए। जैसे शौकत सब्ज़वारी, ये लोग भी सब बाहर से पढ़ करके आए हैं। तो ये है इस तरह से। तो यहाँ पे आपको लिखना है, यहाँ पे ज़बान के माहिरीन नहीं, लिसानियात के माहिरीन। अपने अपने तौर पर उर्दू का माखज़ ब्रिज भाषा, ये ब्रिज लिखने का कौन सा स्टाइल है, ऐसे बिल्कुल भी ब्रिज मत लिखिए, सीधा लिखिए ना, बे रे और जीम ब्रिज।
तो ब्रिज भाषा और हरियाणवी, पंजाबी और ये कनौजी, ये गुजरी जो आप लिखे हैं इसको खड़ी कर दीजिए, खड़ी बोली या ऐसे कर दीजिए, करार देते हैं। इस बात से हर कोई इत्तफाक रख इत्तफाक करता है कि बाहर से आने, इस चीज़ को आप निकाल दीजिए, यहाँ से इस चीज़ को निकाल दीजिए, इसकी ज़रूरत नहीं है। ये जो आपने लिखा है यहाँ से इस बात से हर कोई इत्तफाक करता है तो ये कट जाएगा, इसको निकाल देना है। और इसके जगह पे क्या लिखना है, इसकी जगह पे लिखना है कि, कि चंद मशहूर माहिर लिसानियात, चंद मशहूर माहिर लिसानियात के नज़रिए दर्ज ज़ैल हैं। ये इस तरह से लिखेंगे यहाँ पे। और ये लिखने के बाद जब ये कट जाएगा, इसको हटा देने के बाद यहाँ पे आपको एक बॉक्स टाइप बनाना है। मैं पहले भी एक वीडियो बनाया था, तो ये ऐसे आपको एक बॉक्स बनाना है। इस तरह से जब आप एक बॉक्स बना देंगे तो यहाँ लिखना है सबसे पहले कि मोहम्मद हुसैन आज़ाद का नज़रिया, फिर यहाँ से लिखेंगे शौकत सब्ज़वारी का नज़रिया, यहाँ से लिखेंगे महमूद शीरानी का नज़रिया, यहाँ से लिखेंगे और एक आध नाम देंगे जैसे कि ज्ञानचंद्र जैन का नज़रिया, सबसे लास्ट में लिखेंगे मसूद हुसैन खां का नज़रिया। बॉक्स में सिर्फ इतना लिखना है। और उसके बाद जब बॉक्स हो जाएगा ख़त्म तो फिर नीचे से लिखेंगे या अलिफ नंबर देंगे, यहाँ हम अलिफ नंबर देंगे। अलिफ नंबर देने के बाद तब यहाँ से अलिफ नंबर दिए और यहाँ लिखेंगे मोहम्मद हुसैन आज़ाद का नज़रिया, यहाँ यहाँ दो बिंदु देंगे और इसके बाद नीचे से इधर राइट साइड से एक इंच छोड़ करके ये छूट जाएगा, यहाँ से लिखना शुरू करेंगे। ठीक है, इस तरह से आप लिखिएगा। मोहम्मद हुसैन आज़ाद का उर्दू की पैदाइश के सिलसिले में ये नज़रिया है कि उर्दू की पैदाइश ब्रिज भाषा से हुई। आब हयात में वो फरमाते हैं कि इतनी बात हर शख्स, ये कौन सा शख्स है, ये शख्स ऐसे होता है, आप शख्स लिखिए इस तरह से। शख्स है कि हमारी उर्दू ज़बान ब्रिज भाषा से निकली है और ब्रिज भाषा ख़ास हिंदुस्तान की ज़बान है। ब्रिज का इलाका दिल्ली और मथुरा के आस आस पास, तो ये चीज़ आप पढ़ना चाहिए आपको एक बार लिखने के बाद। तो आस पास है। मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने इस बात पर ज़ोर दिया है कि उर्दू की पैदाइश में मकामी इलाके की ज़बान के ज़बान यानी ब्रिज भाषा का अहम रोल है। उनका ये भी मानना था कि मुग़लों के ज़माने में आगरा को मर आगरा को मरकज़ी हैसियत हासिल था और इसके ग्रो गिरदो नवाह, ये गिरदो नवाह है, मैं ब्रिज भाषा के असरात से उर्दू ने जन्म लिया। ठीक है, उर्दू में ब्रिज भाषा के अल्फाज का इस्तेमाल भी हुआ है।
अब सैयद सुलेमान नदवी का नज़रिया, इनका नज़रिया दे रहे हैं तो उसी तरह से यहाँ बे नंबर देंगे और लिखेंगे। बॉक्स में जितने पांच लोगों का मैंने नाम बताया उन पांच लोगों का नाम लिखिए और उनके क्या नज़रिए हैं उनको इधर में नीचे एक्सप्लेन करना है, ठीक है। और उर्दू की इब्तिदा सिंध में हुई और शौकत सब्ज़वारी वो उन लोगों का भी देना है जिसने कहा है कि शौकत सब्ज़वारी का मामूद शीरानी, जिसमें कहना है कि भाई उर्दू पंजाब में जन्म, उर्दू ने पंजाब में जन्म लिया है या उर्दू की पैदाइश पंजाब में है, ठीक है। तो उनका भी देना वो भी अहम है। इसी तरह से फिर आपको जो है डील करना है चीज़ों को थोड़ा थोड़ा करके, पाँच सात लाइन करके। उर्दू के सरमाए में एक वीडियो मैंने बनाया था, वो आपने शायद देखा नहीं, उसमें मैंने बताया है कि भाई किस तरह से लिखना है। जैसे मैं अभी बता रहा हूँ इस इसी बात को बहुत डिटेल में बताया है उसमें, तो आप उसको भी देखिएगा, सर्च करके होगा चैनल पे। मसूद हुसैन ख़ां का नज़रिया, तो उसी तरह से यहाँ अलिफ बे जीम दाल हे वाव ज़े इस तरह से नंबर आता है, तो उसके बाद जीम आएगा या दाल आएगा, जो भी आएगा। यहाँ लिखना है मसूद हुसैन ख़ां का नज़रिया, ठीक है। यहाँ यहाँ तक हो जाएगा। फिर यहाँ नीचे से स्टार्ट करेंगे, इस लाइन से स्टार्ट नहीं करेंगे। उर्दू के आगाज़ से मुताल्लिक़ अब तक के सबसे अहम नज़रिए नज़रिया प्रोफेसर मसूद हुसैन ख़ां की तहक़ीक़ी रोशनी के मुताबिक ये है, उर्दू बारहवीं सदी के आखिर में ग्यारह सौ तिरानवे ईस्वी के बाद दिल्ली व नवाह दिल्ली में खड़ी बोली से तश्कील पज़ीर हुई, जिस पर इब्तिदा में हरियाणवी के असरात पड़े। मसूद हुसैन ख़ान मसूद हुसैन ख़ान का यही नज़रिया अब तक का सबसे सबसे क्या ये है, सबसे अहम है और काबिल यकीन, काबिल और काबिल नज़रिया, काबिल यकीन या काबिल एतमाद नज़रिया है, ठीक है, जिससे लिसानियाई बुनियाद पर, लिसानी बुनियाद पर, लिसानी बुनियाद ही होगा, लिसानियाई नहीं, लिसानी बुनियादों पर चैलेंज नहीं किया। ये सेंटेंस निकालिए, चैलेंज क्यों नहीं किया जा सकता है? बिल्कुल किया जा सकता है, आने वाले दिनों में होगा। रिसर्च में कोई चीज़ हर्फ आखिर नहीं होता है, किसी साहब ने रिसर्च करके बता दिया कि हाँ भाई ये ऐसा है, तो अब आने वाले दिनों में और भी रिसर्च होगा तो और ज़्यादा कुछ भी नई चीज़ सामने आ सकती है। जैसे कि एक ज़माने तक कहा जाने लगा कि भाई ये जो है, बहुत बाद में ऐसा कहा गया कि जैसे कि कुली कुतुब शाह है, तो वो पहले उनको नहीं माना जाता था कि ये पहले साहिब दीवान शायर हैं, पहले वली को माना जाता था। तो फिर रिसर्च हुआ तो हुआ उस तरह से कि वो चेंज हो गया। तो ये होता है कि बाद में ये सेंटेंस लिखना बेकार फजूल है।
कि जिससे चैलेंज नहीं किया जा सकता, ये लिखने की क्या ज़रूरत है। ये बस इतना लिखेंगे कि ये नज़रिया अभी तक काबिल कबूल है और ज़्यादा मतलब ऐसा लग रहा है कि ये ज़्यादा अहम है। ये भी क्रॉस सवाल पूछता है यूपीएससी में। आपका तो ज़बान का पेपर है, मामूली है, यूपीएससी में सवाल पूछता है कि भाई आप महमूद ये जो है मसूद हुसैन ख़ान के नज़रिए को क्या सही मानते हैं तो क्यों मानते हैं सही, और नहीं मानते हैं सही तो क्यों नहीं मानते हैं। एक जगह पूछा गया कि महमूद शीरानी ने कहा है कि उर्दू पंजाब में लिया है, जन्म लिया है, तो किस बुनियाद पर उनके नज़रिया को जो है रद्द किया गया, किस बुनियाद पर उनके नज़रिया को रद्द करने के लिए कौन कौन से दलाइल पेश किए गए। तो इस तरह से यूपीएससी में सवाल पूछता है बहुत उस तरह से। तो यहाँ तो आपका बिल्कुल सीधा है, ठीक है। तो इसके अलावा सारे नज़रिए लिसानियाई लिसा लिसानी बुनियादों पर रद्द किए जा सकते हैं, रद्द किए जा चुके हैं। अच्छा हाँ, यहाँ पहले के दोनों नज़रिए रद्द किए जा चुके हैं, ये रद्द किए जा चुके हैं, ठीक है। मतलब ये आप लिखिए कि लास्ट में जो कंक्लूज़न आपको लिखना है ना, तो उसमें बस यही लिखना है कि बहुत सारे इस तरह के नज़रिया आए, लेकिन सबसे काबिल कबूल और अहम नज़रिया मसूद हुसैन ख़ान का है, जो कि हकीकत पर मबनी है और उनका नज़रिया ऐसा है कि उस पर यकीन आता है लोगों को, लोगों को लगता है कि हाँ भाई ये सही है, इस तरह से लिखिए। अब ये मत कहिए कि उनको चैलेंज नहीं किया जा सकता है तो उनको ये नहीं कहा, ये लिखना बेकार है, फजूल है, इस तरह से नहीं लिखते हैं, ठीक है। बच करके लिखना होता है। अब बच करके लिखने ये मतलब हुआ कि थोड़ा सा बच करके अपना लिखना होता है जवाब को। अब कोई आप जानते हैं क्या नहीं चैलेंज किया जा सकता है, कोई पैदा होगा दूसरा कोई उनके बिल्कुल चैलेंज करेगा, वो बताएगा कि नहीं हाँ खड़ी बोली से तो हुई है, दूसरी भी बोली थी, तो ऐसा नहीं कह सकते हैं कि पूरी तरह से खड़ी बोली से ही हुई है। अभी नहीं, दस साल पचास साल सौ साल बाद कि वहाँ एक और बोली थी, उनका भी असर है, तो हो गया ना चैलेंज। तो ये होता है। तो रिसर्च में कोई चीज़ जो है हर्फ आखिर नहीं होता है, बिल्कुल आखिरी कील ठोक रहे हैं कि भाई अब कोई दूसरा आएगा उस कील को उखाड़ देगा, दूसरा फिर वो ठोकेगा कील, तो ये इस तरह से होता है। रिसर्च का सिस्टम है ना, ये चलते रहता है, रुकता थोड़ी है, जो चलते ही रहता है, तो वही है तहकीक। तो इस तरह से आप थोड़ा ठीक करिए जो भी चीज़ मैंने बताया आपको, और उस वीडियो को भी देखिएगा, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे सक दे दिया हूँ, और उसमें थोड़ा डिटेल में बताया गया है कि किसका क्या नज़रिया और किस तरह से लिखना है, तो वो आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा। उसको देख करके फिर आप लिखिएगा दोबारा से, तो सही हो जाएगा, ठीक है। और जो भी एक आध आपका इमले की गलतियां हैं तो उसको ज़रा सा ठीक आप करिए।
तो सही रहेगा। जैसे ये मुताल्लिक वगैरह ही है तो देखिएगा आयन आपने पहले लिख दिया है, ते बाद में लिखा है, तो ऐसा नहीं होता है, ते पहले होता, आयन बाद, ये बाद में होता है मुताल्लिक, इस तरह से। तो इन सारी चीज़ों का आप थोड़ा सा आप ख्याल रखिए तो सही है, कोई आप बहुत ख़राब नहीं लिखे हैं, लेकिन वही है कि थोड़ा फॉर्मेट वगैरह चेंज करिए, जिस तरह से मैंने बताया आपको, बॉक्स वगैरह करके लिखना है, बॉक्स में पहले सजा देना है और उसके बाद धीरे धीरे जो है नंबर वाइज अलिफ बे जीम डाल करके उसको एक्सप्लेन कर देना है, तो ज़्यादा सही रहेगा। एक्सप्लेन करने का भी तरीका मैंने आपको बताया, जैसे महमूद हुसैन मोहम्मद हुसैन आज़ाद का नज़रिया, मान लीजिए अलिफ नंबर में, तो अलिफ नंबर लिखे, यहाँ से यहाँ तक लिखेंगे मोहम्मद हुसैन आज़ाद का नज़रिया। ये लिखने के बाद क्या करेंगे, यहाँ दो बिंदु दे देंगे इस तरह से, और नीचे से स्टार्ट करेंगे, इस लाइन से नहीं, और नीचे से भी कहा, नीचे से जो है राइट साइड से ये ये छूट जाएगा, ये ये यहाँ से छूट जाएगा, यहाँ से स्टार्ट करेंगे एक इंच छोड़ करके, यहाँ से फिर अपना लिखना शुरू करेंगे। तो इस तरह से लिखेगा तो कॉपी भी ज़रा सा खूबसूरत लगता है देखने में, ठीक है ना। तो चलिए फिर ठीक है, मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में। अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।